Hello, welcome to Ken Studies. CAPF AC 2020 का जो भी फिजिकल मेडिकल आपका स्टार्ट हो चुका है। तो देखो कुछ कैंडिडेट्स, दो कैंडिडेट का अभी तक मुझे मैसेज प्राप्त हो चुका कि उनका जो भी है री मेडिकल के लिए मिला है। देखो कुछ कैंडिडेट हैं जिनका क्लियर हो गया है, तो जो क्लियर हो गया है अब आप वो अपना आराम से इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन के लिए लगे और या फिर 2020 का आपको प्रिपरेशन कंटिन्यू करते रहना चाहिए। और जिनका री मेडिकल के लिए है तो देखो री मेडिकल के लिए है तो एटलीस्ट आप ये मानो, देखो फिजिकल और जब आपका physical standard test and physical efficiency test में यदि आप रिजेक्ट होते हो तो आप आउटराइटली रिजेक्ट हो जा रहे हो। लेकिन यदि आप मेडिकल में अनफिट हो रहे हो तो आपको वन अटेम्प्ट दिया जाता है। देखो इसका ये मतलब अभी अनफिट हुए हो तो आप ये ये भी गारंटी नहीं है कि आप फिट हो जाओगे, ये भी गारंटी नहीं है कि आप अनफिट हो जाओगे, वो डिपेंडिंग ऑन कि आपका प्रॉब्लम क्या है। लेकिन उसमें आपको टाइम मिलता है। फॉर एग्जांपल आपका ओवरवेट के लिए है, आपके पास टाइम है, आपका कुछ और ऐसा माइनर सा इशू है वो उसके लिए आपको मौका दिया जाता है। देखो एक चीज है कि जो आपका जो बोर्ड ने आपको मेडिकल किया है वो बोर्ड आपको री मेडिकल के लिए दूसरे बोर्ड होते हैं, इस वजह से कि वो एक तरह से सेकेंड ओपिनियन है। किसी भी चीज में कुछ प्रॉब्लम माइनर सा होता है, मान के चलो जैसे कभी कोई ओवरवेट है तो ओवरवेट में कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, उसको कम कर दिए। या किसी को सपोज आपका टेस्टिस का साइज का ये प्रॉब्लम है, हाइड्रोशील का प्रॉब्लम है, वो ऑपरेशन करा लिए। या किसी चीज का कोई आँख वगैरह का कोई माइनर सा ऑपरेशन है, वो ऑपरेशन आप करवा लिए। किसी का कुछ और इशू है तो जो कुछ इशू होता है उसका आप माइनर सा और जो जिसमें ट्रीटेबल है वो उसको ट्रीट करवा सकते हो, जिसका माइनर सा ऑपरेशन करवाना है उसको आप माइनर सा ऑपरेशन करवा लो। कुछ चीज है मेडिकल में वो आपके बस में नहीं है, जो आप उसमें कुछ नहीं कर सकते हो। अब किसी के शरीर में कुछ ऐसा प्रॉब्लम है तो उसमें आप कुछ नहीं कर सकते हो ना। यस, जैसे किसी का फ्लैट फुट वगैरह होता है तो आप थोड़ा सा एक्सरसाइज करो, डॉक्टर से आप सर्टिफाइड ये कर लो कि ये एज सच प्रॉब्लम नहीं है, तो आपको वो अलाउ किया जाता है। लेकिन उसके पहले आपका देखो री मेडिकल जो होगा वो अभी जैसे देखो जिनको फर्स्ट में ही ये हो गया अभी तक मिल चुका है उनके लिए ज्यादा टाइम मिलता है। जो आखिरी वाला बैच होता है मान के चलो कि जिनका 23-24 को हो उन्हें थोड़ा सा कम टाइम मिलेगा, अभी शुरू वाले इनिशियल वाले को ज्यादा टाइम मिलता है। लेकिन आपको अभी जो है विद इन 15 डेज आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने पड़ेंगे। ये क्या डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ेंगे, इन, इसमें इंक्लोजर क्या होगा, medical fitness certificate in form of form number C A P F twenty twenty A C direct entry three, ये यानी ओरिजिनल फॉर्म में। देखो जो आप डॉक्टर से सर्टिफिकेट लोगे यानी कि जो वो फॉर्मेट दिया हुआ कि यस दिस इज, ये आपका ये ये है mister Kumar so and so, आपका रोल नंबर, ये सारी चीजें, और जो इसका इशू है तो वो ठीक है, ये डॉक्टर अपना सिग्नेचर करेंगे, अपना अटेस्टेशन करेंगे, वो आपको उसको भेजना है, वो आपको वहाँ पे ये, ठीक है। तो उसका लेकिन क्या करना, एक आप जीरोक्स रख लेना, ठीक है, जो आप फॉर्म सेंड करोगे उसका एक जीरोक्स रख लेना। एक आपका है हंड्रेड रुपी का डिमांड ड्राफ्ट, ये आपको फेवर ऑफ अकाउंट ऑफिसर या डीडीओ, ये आपके डायरेक्टर जनरल आईटीबी पुलिस यानी ITBP New Delhi, payable at State Bank of India, sector one, RK Puram, New Delhi, ये बैंक का कोड है, ठीक है। तो ये बैंक का आपका कोड जो ये है वन जीरो सेवन सिक्स। ये एक तीसरा पॉइंट है कि self addressed stamped envelope for register post with pin code, यानी कि इसमें क्या करोगे, एक इनवेलप आप, एक तो बड़ा इनवेलप में जिसमें आप, आप डिमांड ड्राफ्ट और ये मेडिकल सर्टिफिकेट भेजोगे, उसी में एक आपका छोटा इनवेलप भेजोगे, वो नॉर्मली जो होता है आपका ये इससे ये देखो ये वाला ए फोर साइज वाला जो बड़ा वाला होगा वो ए फोर साइज वाला आपका होगा, और एक छोटा वाला होता है वो पता नहीं सेवन पॉइंट ये फाइव वो कर कुछ करके seven point five centimetre into twenty one centimetre शायद एग्जैक्ट आप वो देख लेना, उसमें होगा। उसमें क्या करना, टू में आप अपना नेम लिख देना। देखो एक तो जो बड़ा इनवेलप है उसमें तो आपका वो एड्रेस होगा जहां आपको सेंड करना है, लेकिन ये इसके अंदर एक छोटा जो थ्री नंबर है इसके अंदर जो एक छोटा सा इनवेलप होगा उसमें आप अपना लिखोगे, मिस्टर एक्स वाई जेड जो भी हो आप अपना एड्रेस लिखोगे, और इसमें रजिस्टर्ड पोस्ट का मिनिमम स्टैंप लगाओगे। देखो रजिस्ट्री पोस्ट में जो होता है वो अलग अलग वेट के अनुसार होता है, लेकिन एक जो मिनिमम होता है कि यस इतने में रजिस्ट्री जो है वो आपका ऑल इंडिया में कहीं भी यह पहुंच जाता है, तो उसका मान के चलो कि पता नहीं अभी तीस रुपया या कुछ जो भी लगता होगा, सपोज तीस रुपया है या जो भी आप अपने पोस्ट ऑफिस में पूछ लोगे, जो करंट जो चार्ज होगा वो मान के चलो कि वेरी करते रहता है और कभी कभी मीन्स बढ़ेगा ही घटेगा नहीं, तो वो आप मिनिमम जो अभी वर्तमान में जो पोस्ट ऑफिस होगा जहां से आप स्पीड पोस्ट करोगे इसको, वहां पूछ लेना कि यस कितने का मिनिमम जो होगा रजिस्ट्री का पोस्ट का स्टैंप लगता है, वो आप स्टैंप इनको भेज दोगे और ये विद इन फिफ्टीन डेज भेजोगे। अब देखो फिफ्टीन डेज के अंदर आपका वहां पहुंच जाना चाहिए, वो आर के पुरम में जो भी है आईटीबीपी का है वो आपका पहुंच गया। अब ठीक है, उसका आप अपना स्लिप अपने पास रखोगे, यस पहुं-, देखो एक चीज होता है कि यदि नहीं पहुंचता है तो वो लोग कॉल करते हैं कि इस इस कैंडिडेट का था इसने नहीं भेजा है, जो जिन लोगों का Re-medical था उन, उन लोगों को वो कॉल वैसे करते हैं, लेकिन आपको पॉजिटिवली जो है आपका जो डेट दिया गया है उस डेट तक वहां पहुंच जाना चाहिए। आप कहीं भी किसी भी पार्ट में हो स्पीड पोस्ट जल्दी ही पहुंच जाता है, ठीक है। उसके बाद आप अपना उस पर वर्क स्टार्ट कर दो, जो यदि जिनका ओवरवेट वगैरह है तो उस पर कंटिन्यू आपका वर्क चल ही रहा था, वो उसमें से आप ल-, लगाते रहो। कुछ जो है आप ओपिनियन लो, एक ये डॉक्टर दो डॉक्टर समटाइम। देखो इसमें कोशिश ये करना है जो आप ये सर्टिफिकेट बनवाते हो तो बेटर होगा कि किसी बड़े हॉस्पिटल में, गवर्नमेंट जो हॉस्पिटल है वो उसमें देखो, मैं समझ रहा हूँ कि कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक जो है उसके कारण एक अलग टाइप का चैलेंज हो गया है, बट स्टिल ये कोशिश करना कि कोई भी गवर्नमेंट का जो रेपुटेड जो हॉस्पिटल है, यानी कि जैसे वैसे जगह जहाँ की मेडिकल कॉलेज हो, जनरली मेडिकल कॉलेज जितने भी होते हैं वहाँ हॉस्पिटल भी होते हैं, सब में होते हैं। तो ये कोशिश करो कि आपके शहर में आप वहाँ यदि हो सकता है तो आप मेडिकल कॉलेज वाले हॉस्पिटल से वो करवाओ, और नहीं तो फिर कुछ किसी ब्रांडेड जो हॉस्पिटल प्राइवेट में है वो उनसे आपको करवा करके और ये भेजना है। देखो इसमें मेडिकल में मैं ऑलरेडी बोला हूँ, कुछ ऐसी समस्या है जिस पर आपका कंट्रोल नहीं है, उसमें आप कुछ नहीं कर सकते हो। अब किसी का आई में प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम जिसको रेक्टिफाई नहीं किया जा सकता है, तो आप ये मान लो कि यस मैं इस जॉब के लिए शायद नहीं बना हुआ हूँ, लेकिन जो आसान ऐसा है, कोई माइनर सा ऑपरेशन करवाना है जिससे आप फिट हो सकते हो, तो आपको टेंशन नहीं लेना है, आराम से उसमें टाइम मिलता है। और आप लोग जो भी है पूछते हो कि यस जनरली वन से 1.5 मंथ का आपको टाइम मिलता है, ठीक है। तो जिनका इनिशियल हो गया है उनको थोड़ा सा ज़्यादा मिल जाएगा, और जिनको लास्ट में होगा उनको थोड़ा सा कम टाइम मिलेगा, ठीक है। तो जिनका क्लियर हो चुका है वो अपना इंटरव्यू के लिए प्रॉपर लगो, और जिनका अभी बाकी है तो वो अपना ये वाला सर्टिफिकेट जमा कर दो, जितना जल्दी जमा कर दो अपना करवा करके, क्लियर करवा के। और बाकी फिर जो इशू है जो आपके बस में है, डॉक्टर कुछ कहते हैं कि यस ये करना है, तो उस चीज को आप करते रहो, ठीक है। कुछ भी क्वेश्चंस क्यूरी है पर्सनल तो आप हमें इस व्हाट्सएप नंबर पे या फिर इस टेलीग्राम नंबर पे आप हमें बता सकते हो, मैसेज कर सकते हो, ठीक है। या फिर आप व्हाट्सएप या टेलीग्राम यूज नहीं करते हो तो सिंपल मैसेज कर दिया करना, मैं रिप्लाई कर दूंगा। Okay, thank you.